नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपका युवा किसान एमपी यूट्यूब चैनल में। आज हम आपको बताने वाले हैं प्याज में जो थ्रिप्स आती है ना, उसको किस प्रकार से पहचाना जा सकता है और किस प्रकार से उसका समय पर कौन सी दवाई से परमानेंट इसका रामबाण इलाज किया जा सकता है। तो आपने चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। यहाँ पर आपको खेती बाड़ी से संबंधित नई नई जानकारी और समय पर मिलती रहती है। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अभी मैं अपने प्याज में यहाँ पर रोप में हूँ। यहाँ पर मतलब अभी प्याज लगाया नहीं है, रोप तैयार है, कंप्लीट है, लेकिन अभी इसको खेत में लगाना बाकी है। चलिए आपको बताते हैं कोई सा भी एक पौधा, वैसे थ्रिप्स तो सारे में लग चुकी है, आपको बताता हूँ थ्रिप्स को किस प्रकार से पहचाना जा सकता है। आप कोई सा भी इसमें से प्लांट अपन ले सकते हैं। हम बात कर रहे थे थ्रिप्स को किस प्रकार पहचाना जा सकता है। थ्रिप्स क्या है कि एक रस चूसक है। यहाँ पौधे का क्लोरोफिल मतलब रस चूसती है और पौधे को पीला करने लग जाता है। आपको थ्रिप्स पहचानने के लिए सीधा सा देखना होगा, अगर आपकी फसल पीली पड़ने लगी है, आपका प्याज है, लहसुन है, अगर पीला होने लगा है तो वो उसमें हंड्रेड परसेंट है कि आपको उसमें थ्रिप्स ज़रूर है। आ, और आप बारीकी से देखेंगे तो आपका जो एक कोई सा भी एक तोड़ेंगे आप पत्ता पत्ता तोड़ने के बाद उसको बारीकी से देखेंगे, इसमें आपको पीले पीले डॉट दिखाई दे रहे होंगे। ये पीले पीले डॉट, ये क्या है, थ्रिप्स एक रस चूसक है। इसको रस को क्या है, क्लोरोफिल है, जो क्लोरोफिल को चूस के इसको यहाँ पीला करने लग जाता है। इस प्रकार से अपन थ्रिप्स को पहचान सकते हैं। अब अपन कोई से भी एक पौधे में देख लेते हैं थ्रिप्स क्या है, लगभग इसमें सभी में लगे हुए हैं। आपको थ्रिप्स देखने के लिए कोई सा भी एक पौधे को लेना है और उसके बीच में आपको देखना होगा, जिस प्रकार ये हमने देखा हुआ है, इसमें आपको थ्रिप्स दिखाई देगी। ये देखिए, जो आपको ये पीला पीलापन दिखाई दे रहा है ना, ये थ्रिप्स है। स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं दे रहा है, दिखाई देना यार। देखिए, इस प्रकार आप पौधे के बीच में से थ्रिप्स को देख सकते हैं, या देख सकते हैं आप थ्रिप्स किस प्रकार यहाँ चल रही है। यह पौधे के बीचों बीच होती है। आप अगर पौधे को देखेंगे बीच में से तो यहाँ थ्रिप्स आपको दिखाई देगी। ये थ्रिप्स क्या होता है कि रस चूसक है कि यहाँ पौधे का क्लोरोफिल को रस को चूस कर यह पौधे को पीला कर देती है और यह पौधे के लगभग बीचों बीच में ही होती है। अगर आप आपके प्याज या लहसुन के खेत में हो तो आप बीच में जाकर थ्रिप्स को ज़रूर देखें। आपके पौधे अगर पीला होने लगा है तो उसमें ज़रूरी है कि थ्रिप्स होगी ही होगी।
तो तो किसान साथियों, मैंने आपको बताया आप किस प्रकार अपने खेत में प्याज या लहसुन की खेती, किसी भी प्रकार की खेती करते हो, आप उसमें थ्रिप्स को किस प्रकार पहचान सकते हो। आप आपके खेत में जाइए, अगर आपकी फसल पीली होने लगी है प्याज या लहसुन, तो उसमें हंड्रेड परसेंट है कि थ्रिप्स होगी ही होगी। आप उसमें एक बार जाओ और बीच में, दोनों पत्तों के बीच में थोड़ा सा उसको दूर करके देखें, उसमें ज़रूर ही थ्रिप्स होगी। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। धन्यवाद।